दोस्तों, आप सभी लोग फ्लिपकार्ट का इस्तेमाल ज़रूर करते होंगे। फ्लिपकार्ट के माध्यम से कोई भी सामान ऑनलाइन खरीद सकते हैं, लेकिन अब आप लोग फ्लिपकार्ट के माध्यम से घर बैठे लोन ले सकते हैं। लोन लेने के लिए सिर्फ आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड की ज़रूरत पड़ती है। तो आप लोग किस तरह से फ्लिपकार्ट के माध्यम से लोन के लिए अप्लाई करेंगे, चलिए आपको हम लोन लेकर के लाइव प्रूफ के साथ दिखाते हैं।
दोस्तों आप फ्लिपकार्ट ऐप को ओपन कर लेंगे। यहाँ नीचे में देखिए लिखा अकाउंट, आप अकाउंट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है पर्सनल लोन, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं लोन अप्लाई करने के लिए आ गया है और आप यहाँ पर पाँच लाख रुपए तक लोन ले सकते हैं। इसके अलावा आप लोग यह लोन छह महीने से लेकर बहत्तर महीने के ई पर ले सकते हैं। यह लोन पूरी तरीका से पेपरलेस होगा, यानी कि आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अलग से जमा करने की जरूरत नहीं है। साथ ही आपको यहाँ पर 10.49% तक का इंटरेस्ट पे करना होगा। चलिए अब यहाँ पर आपको डिटेल फिलअप करना है। सबसे पहला यहाँ पर है पैन नंबर, तो आप इस बॉक्स में अपना पैन नंबर फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है फर्स्ट नेम, तो आप इस बॉक्स में अपना फर्स्ट नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है लास्ट नेम, तो आप इस बॉक्स में अपना लास्ट नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है डेट ऑफ बर्थ, तो आप इस बॉक्स में अपना डेट ऑफ बर्थ fill up करेंगे। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है चूज योर एम्प्लॉयमेंट टाइप, यदि आप सैलरी पर्सन है तो आप यहाँ पर सैलरी को सेलेक्ट करेंगे। लेकिन यदि आपका खुद का जॉब है, खुद का बिजनेस है, तो आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जेंडर, यदि आप मेल हैं तो आप यहाँ पर मेल सेलेक्ट करेंगे, लेकिन यदि आप फीमेल हैं तो आप यहाँ पर फीमेल को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है पिन कोड, तो आप इस बॉक्स में अपना एरिया का पिन कोड फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर ईमेल, तो आप इस बॉक्स में अपना ईमेल आईडी फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है, आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है और ना ही आपको रिफ्रेश करना है। अब यहाँ पर देखिए जो भी आपके मोबाइल में ब्राउजर होगा यहाँ पर सेलेक्ट करने के लिए आ जाएगा, तो आप यहाँ पर क्रोम पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं लोन अप्लाई करने के लिए आ गया है। यहाँ पर आपको बता दूं कि पहले यह लोन एक्सिस बैंक की तरफ से दिया जाता था, लेकिन अब यहाँ पर लेंडिंग पार्टनर चेंज हो चुका है। यहाँ पर देखिए हमें फाइव के तरफ से यह लोन दिया जा रहा है। आप में हो सकता है कि यहाँ पर दूसरा कोई लेंडिंग पार्टनर हो, जैसे कि मनी व्यू, ट्रू बैलेंस या कोई और अदर भी हो सकता है। तो आपको यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेना है। यहाँ पर है फर्स्ट नेम, तो आप यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है लास्ट नेम, तो आप यहाँ पर अपना लास्ट नेम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर इंटर ईमेल आईडी, तो आप यहाँ पर अपना ईमेल आईडी फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है योर एम्प्लॉयमेंट टाइप, यदि आप सैलरी पर्सन है तो आप यहाँ पर सैलरी को सेलेक्ट करेंगे, लेकिन यदि आपका खुद का जॉब है, खुद का बिजनेस है, तो आप यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉयड को सेलेक्ट करेंगे। लेकिन यदि आप स्टूडेंट हैं तो आप यहाँ पर स्टूडेंट को सेलेक्ट करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर अदर भी ऑप्शन दिया गया है। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए आ गया your account is ready now, तो आप यहाँ पर कंप्लीट प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे।
इसके बाद यहाँ पर है what is your relationship status. यदि आपकी शादी नहीं हुई है तो आप यहाँ पर सिंगल सेलेक्ट करेंगे, लेकिन यदि आपकी शादी हो चुकी है तो आप यहाँ पर मैरिड को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है डिटेल फिलअप करने के लिए। इसके बाद यहाँ पर है कंपनी नेम, तो जो भी कंपनी में आप काम करते हैं या फिर जो भी आप बिजनेस करते हैं आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है कंपनी एड्रेस, तो जो भी कंपनी में आप काम करते हैं आप यहाँ पर वह कंपनी का एड्रेस फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर एरिया, तो जो भी एरिया में आपका ऑफिस है आप यहाँ पर उस एरिया का नाम फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर है पिन कोड, तो आप यहाँ पर पिन कोड फिलअप कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर सिटी फिलअप कर लेंगे। इसके बाद आप एक महीने में जितना भी रुपए कमाते हैं आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर कंफर्म इनकम पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए एड्रेस फिलअप करने के लिए आ गया है, तो आप यहाँ पर अपना पूरा पूरा एड्रेस फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर है कंप्लीट एड्रेस, तो आप यहाँ पर अपना एड्रेस फिलअप करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर हाउस नंबर या फिर डोर नंबर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर एरिया का नाम फिलअप कर लेंगे, जो भी एरिया में आप रहते हैं, सिटी में रहते हैं। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद सबमिट पर्सनल डिटेल पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है जब तक कि आगे का प्रोसेस होता है, तो आपको यहाँ पर बैक नहीं करना है। अब आपको यहाँ पर लोन ऑफर शो कर देगा। यहाँ पर देख सकते हैं हमें तीन लाख रुपए का लोन ऑफर किया गया है, यानी कि हम तीन लाख रुपए तक लोन ले सकते हैं। आप में हो सकता है कि यहाँ पर ज्यादा लोन ऑफर शो करे या फिर इससे कम लोन ऑफर शो करे, क्योंकि यह क्रेडिट स्कोर पर डिपेंड करता है। यहाँ पर नीचे में देखिए बताया गया है, यदि आपको इससे ज्यादा लोन चाहिए तो आप यहाँ पर बैंक अकाउंट स्टेटमेंट को अपलोड करेंगे तो आपको यहाँ पर ज्यादा लोन दिया जा सकता है। चलिए इसके बाद आप कंप्लीट केवाईसी पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको अपना सेल्फी फोटो अपलोड करना होगा, तो आप यहाँ पर क्लिक सेल्फी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद अलाउ पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर क्लिक करके अलाउ कर लेंगे। अब यहाँ पर आपके mobile का कैमरा चालू हो जाएगा, तो आप इस कैमरा के आइकॉन पर क्लिक करके आप यहाँ पर अपना सेल्फी फोटो ले लेंगे। ध्यान रहे कि यहाँ पर जो सर्कल बना हुआ है इसके अंदर ही आपको अपना सेल्फी फोटो लेना है। चलिए हम यहाँ पर सेल्फी फोटो ले लेते हैं। यहाँ पर सेल्फी फोटो लेने के बाद सबमिट सेल्फी पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए बैंक डिटेल ऐड करने के लिए आ गया है। यहाँ पर है बैंक नेम, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब जो भी बैंक में आपका अकाउंट है आप यहाँ से वह बैंक का नाम सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए सभी बैंक दिया हुआ है, तो जो भी बैंक में आपका अकाउंट है आप यहाँ से वह बैंक का नाम सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर अकाउंट नंबर, तो जो भी आपका अकाउंट नंबर है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर है कंफर्म अकाउंट नंबर, तो आप यहाँ पर भी अपना अकाउंट नंबर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर आईएफएससी कोड, तो जो भी बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक के ब्रांच का आईएफएससी कोड यहाँ पर फिलअप करेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर बैंक डिटेल फिलअप करने के बाद सेव बैंक डिटेल पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई किया जाएगा, तो आपके बैंक अकाउंट में एक रुपए ट्रांसफर किया जाता है। अब यहाँ पर देखिए ऑटो डेबिट सेट करने के लिए आ गया है। ऑटो डेबिट मतलब जितना भी आपका ईएमआई है वह ईएमआई आपके बैंक अकाउंट से हर एक महीने कटते रहेगा, आपको अलग से ईएमआई पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आप यहाँ पर सेटअप ऑटो डेबिट पर क्लिक कर लेंगे।
इसके बाद आप यहाँ पर सेटअप ऑनलाइन पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ऑटो डेबिट सेट करने का दो मेथड दिया गया है। सबसे पहला यहाँ पर नेट बैंकिंग, इसके बाद यहाँ पर डेबिट कार्ड। तो जो भी तरीका से आप ऑटो डेबिट सेट करना चाहते हैं आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। हम यहाँ पर नेट बैंकिंग के माध्यम से ऑटो डेबिट सेटअप करेंगे, क्योंकि नेट बैंकिंग के माध्यम से ऑटो डेबिट सेट करने पर कोई भी अलग से चार्ज नहीं लगता है। चलिए हम यहाँ पर नेट बैंकिंग पर क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए आपको डिटेल्स शो करेगा। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद आप प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए नेट बैंकिंग में लॉगिन करने के लिए आ गया है। तो जो भी आपके इंटरनेट बैंकिंग का कस्टमर आईडी है या फिर लॉगिन यूजर आईडी है, आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर नेट बैंकिंग का यूजर आईडी फिलअप करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए नेट बैंकिंग का लॉगिन पासवर्ड फिलअप करने के लिए आ गया है। तो जो भी आपका नेट बैंकिंग का लॉगिन पासवर्ड है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर डिटेल फिलअप करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया होगा तो आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। इसके बाद सबमिट पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर देखिए टाइम चल रहा है, इस टाइम के बाद ऑटोमेटिक आगे का प्रोसेस होगा। अब यहाँ पर देखिए हमारा ऑटो डेबिट सेट हो चुका है। चलिए इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल कर लेंगे। इसके बाद आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया है auto debit setup is complete. हमारा यहाँ पर ऑटो डेबिट सेटअप हो चुका है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर गेट कैश लोन पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमें तीन लाख रुपए का लिमिट दिया गया है, यानी कि हम यहाँ पर तीन लाख रुपए तक लोन ले सकते हैं। आप में हो सकता है कि यहाँ पर ज्यादा लिमिट शो करे या फिर इससे कम लिमिट शो करे, क्योंकि यह क्रेडिट स्कोर पर डिपेंड करता है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए बीस परसेंट पर एनम के अनुसार से यहाँ पर आपको इंटरेस्ट देना होगा। इसके अलावा यहाँ पर देखिए बताया गया है कि आप यहाँ पर मिनिमम पाँच हजार रूपए लोन ले सकते हैं। चलिए हम आपको यहाँ पर पाँच हजार रुपए लोन लेकर के दिखाते हैं। चूंकि हमें लोन नहीं चाहिए, हमें लोन की जरूरत नहीं है, हम आपको यहाँ पर लोन लेकर के दिखाने वाले हैं। तो हमने यहाँ पर पाँच हजार फिलअप कर लिया है। इसके बाद चूज ए प्रीफर्ड टेन्योर पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं यदि हम यहाँ पर पाँच हजार रुपए लोन लेते हैं तो हमारा ई एम आई होगा एक हजार नौ सौ सत्ताईस रुपए तीन महीने के लिए। साथ ही यहाँ पर इंटरेस्ट अमाउंट है दो सौ अठहत्तर रुपए। इसके अलावा यहाँ पर जीएसटी देना होगा तीन सौ तिरपन रुपए। इसके अलावा यहाँ पर स्टाम्प ड्यूटी एक सौ रुपए। यदि हम यहाँ पर लोन अमाउंट को चेंज करते हैं, मान लीजिए कि हम यहाँ पर दो लाख रुपए लोन लेते हैं। इसके बाद हम चूज प्रीफर्ड टेन्योर पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर देखिए चौबीस महीने के लिए ईएमआई होगा दस हजार छह सौ अस्सी रुपए। इसके अलावा जो भी आपको यहाँ पर चार्ज लगेगा यहाँ पर दिया गया है। चलिए हमें यहाँ पर पाँच हजार रुपए लोन चाहिए तो हम यहाँ पर पाँच हजार फिलअप कर लिए हैं। चलिए इसके बाद चूज ए प्रीफर्ड टेन्योर पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर कंटिन्यू टू लोन कंफर्मेशन पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको डिटेल्स शो करेगा, जैसे कि यहाँ पर बैंक का नाम, इसके अलावा यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर, साथ ही यहाँ पर ईएमआई अमाउंट, इसके अलावा जितने महीने के लिए आप यह लोन ले रहे हैं यहाँ पर वह ईएमआई मंथ, साथ ही यहाँ पर ईएमआई डेट शो कर रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं पहला ईएमआई का डेट दिया गया है, साथ ही यहाँ पर लास्ट ईएमआई का डेट दिया हुआ है। चलिए इसके बाद आप इस बॉक्स में टिक कर लेंगे। इसके बाद कंफर्म पर क्लिक करेंगे।
अब आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, आप यहाँ पर ओटीपी को फिलअप करेंगे। यहाँ पर ओटीपी फिलअप करने के बाद वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब दोस्तों आपके बैंक अकाउंट में यह लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया जाएगा और यहाँ पर देखिए हमारे बैंक अकाउंट में चार हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए ट्रांसफर किया गया है। चूंकि एक रुपए आपको यहाँ पर जब बैंक अकाउंट वेरीफाई होता है उस समय ही सेंड किया जाता है, तो टोटल हमें पाँच हजार रुपए यहाँ पर हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किया गया है। दोस्तों दो मिनट के अंदर ही हमारे बैंक अकाउंट में यह लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया गया है। चलिए आपको हम प्रूफ के साथ दिखा देते हैं। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं बैंक की तरफ से मैसेज आ गया है और हमारे बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया गया है। दोस्तों हम एच डी एफ सी बैंक के मोबाइल बैंकिंग ऐप में लॉगिन हो चुके हैं। लॉगिन करने के बाद बैंक अकाउंट पर क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद स्टेटमेंट पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारे बैंक अकाउंट में लोन अमाउंट ट्रांसफर कर दिया गया है। चलिए इसके बाद आप यहाँ पर इसको कट कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर अकाउंट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर पर्सनल लोन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर क्रोम पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको लोन डिटेल्स शो करेगा। यदि आप टाइम से पहले इस ईएमआई को पे करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक करके आप यहाँ से ईएमआई को पे कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ईएमआई पे करने के लिए आ गया है। तो आप यहाँ पर यूपीआई ऐप के माध्यम से पे कर सकते हैं, गूगल पे, फोन पे के माध्यम से, या फिर यूपीआई आईडी के माध्यम से पे कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से पे कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप टाइम से पहले इस लोन अमाउंट को पे करके लोन को क्लोज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ पर क्लोज लोन सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप पे नाउ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से रीपेमेंट करके लोन को क्लोज कर सकते हैं।
उम्मीद है कि मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। यदि आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी एरर शो करता है, साथ ही आपको यहाँ पर कितना लोन ऑफर किया गया है, आप हमें comment करके ज़रूर बताइए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।